रोशनपुर नामक गाँव में एक गरीब किसान हरिओम रहता था। उसके परिवार में उसकी पत्नी उर्मिला और बेटा राहुल था। हरिओम एक बहुत ही ईमानदार और मेहनती किसान था। अपनी छोटी सी ज़मीन पर वो दिन रात मेहनत करके अपने परिवार का गुजारा कर रहा था। उसका बचपन से सपना था कि वो भारतीय सेना में जाए, किंतु लंबाई में कुछ सेंटीमीटर की कमी के कारण वो भारतीय सेना का हिस्सा नहीं बन पाया। इसलिए राहुल से उसे बहुत सारी उम्मीदें थी। राहुल ने जैसे ही बारहवीं पास की,
देख बेटा, मैं चाहता था कि तेरी बारहवीं आराम से हो जाए, इसीलिए मैंने कभी तुझे कुछ नहीं कहा। लेकिन अब तेरे स्कूल की पढ़ाई पूरी हो गई है तो तू इंडियन आर्मी में जाने की तैयारी शुरू कर। लेकिन बाबा, मैं आगे पढ़ना चाहता हूँ। मैंने तुझे पढ़ने से मना नहीं किया है बेटा, जितनी पढ़ाई करनी है उतनी पढ़ाई कर ले। बस मेरा एक सपना है कि मैं अपने बेटे को इंडियन आर्मी में देखूँ।
आप अपने सपने बेटे से पूरे क्यों करवा रहे हो? उसका जो दिल आ रहा है उसे करने दो।
नहीं उर्मिला, मेरा सपना राहुल ही पूरा करेगा।
राहुल कुछ नहीं बोलता और वहाँ से चला जाता है और गाँव की ही एक खाली जगह पर अपने दोस्तों के साथ पहुँच जाता है, जहाँ मैदान में कुछ लड़के क्रिकेट खेल रहे थे।
क्या हुआ राहुल, तू बड़ा उदास दिखाई दे रहा है। क्या बताऊँ यार, मैंने अभी बारहवीं करी है और मेरे पिताजी चाहते हैं कि मैं इंडियन आर्मी की तैयारी करूँ। ये नहीं है कि मुझे ये जॉब पसंद नहीं है, लेकिन इतना आसान भी तो नहीं है। हाँ दोस्त, आसान तो कुछ भी नहीं होता, लेकिन अगर चाचा कह रहे हैं तो तैयारी करने में क्या जाता है। हमारी किस्मत में होगा तो जॉब जरूर हो जाएगी।
तभी उनका एक दोस्त रोहित भी वहाँ आ जाता है।
अरे क्या खिचड़ी पक रही है तुम दोनों में? कुछ नहीं रोहित, बस कल से तैयार रहना, हम तीनों सुबह भागने दौड़ने की प्रैक्टिस शुरू कर देंगे। अगर बाबा का सपना है तो पूरा करना ही है।
मन में दृढ़ निश्चय लेकर राहुल घर की तरफ़ निकल जाता है और घर जाकर अपने बाबा को बोल देता है कि वो इंडियन आर्मी की तैयारी करेगा। ये सुनकर हरिओम के चेहरे पर मुस्कान आ जाती है।
बेटा राहुल, माना कि तेरा बाप गरीब है, लेकिन तुझे जो भी चीज चाहिए मुझे बताना। तुझे कामयाब बनाने के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ।
अगली सुबह तीनों दोस्त गाँव के ही पास पड़ी खाली ज़मीन पर भागने दौड़ने की प्रैक्टिस शुरू कर देते हैं और कुछ दिन बाद शहर जाकर कोचिंग भी लेने लगते हैं। अब राहुल का रोज का रूटीन था कि वो सुबह चार बजे उठकर दौड़ भाग कर प्रैक्टिस करता और उसके बाद वो अपनी पढ़ाई की तैयारी करता। ये सब करते करते छह महीने बीत जाते हैं कि तभी आर्मी की तरफ़ से सूचना जारी की जाती है कि इंडियन आर्मी में भर्ती खुली है।
राहुल अपने दोस्तों के साथ में खुली भर्ती में शामिल होने के लिए दूसरे शहर जाता है। वहाँ पर हज़ारों की संख्या में लड़के थे। ये देखकर तीनों आश्चर्यचकित हो जाते हैं। इतने लड़कों की भीड़ में उन्हें अपना सिलेक्शन होता हुआ दिख नहीं रहा था। अपनी जी जान से वो लोग अपनी रेस कंप्लीट करते हैं, लेकिन कामयाब नहीं हो पाते। ये बात घर जाकर अपने पिताजी को कैसे बताएँ? राहुल पूरे रास्ते यही सोचते हुए आ रहा था।
क्या हुआ बेटा? पास हो गया तू?
राहुल अपनी गर्दन नीचे झुका देता है। उसकी गर्दन झुकी हुई देखकर उसकी माँ, ऐसे मुँह नहीं लटकाए करते, निराश होने की ज़रूरत नहीं है। तू मन में ये सोच ले कि तू हार कर नहीं आया, वहाँ से कुछ सीख कर आया है और यही बात तुझे आगे कामयाबी दिलाएगी।
हाँ बेटा, तेरी माँ बिल्कुल सही कह रही है। निराश होने की ज़रूरत नहीं है। कल सुबह से फिर तू अपनी प्रैक्टिस पर लग जा।
अपने माता पिता की बात सुनने के बाद राहुल को थोड़ा हौसला आता है और वो रात भर लेटे हुए यही सोचता रहता है कि उसे आगे किस तरीके से तैयारी करनी है कि उसका सिलेक्शन इंडियन आर्मी में हो जाए। अगले दिन से राहुल अपने दोस्तों के साथ और अधिक मेहनत करने लगता है, अपनी फिटनेस पर ध्यान देने लगता है और अपनी पढ़ाई पर भी। जहाँ वो दोस्त प्रैक्टिस करते थे, वहाँ पर और भी लड़के थे जो प्रैक्टिस कर रहे थे। उनमें से कुछ लोगों का सिलेक्शन भी हो गया था। इंसान की प्रवृत्ति होती है कि अपने साथ वालों को कामयाब देखकर वो थोड़ा निराश हो ही जाता है और तब तो खासकर जब वो भी उसी काम के लिए दिन रात तैयारी कर रहे हों। एक महीने के बाद ही फिर दोबारा से इंडियन आर्मी की भर्ती निकलती है और इस बार भी राहुल रह जाता है। आज माँ बाबा से वो क्या कहेगा, यही सोचते सोचते वो घर आ जाता है। पर राहुल की आज की नाकामयाबी हरिओम को बड़ा दुखी कर देती है।
उर्मिला, मुझे तो लगता है इस लड़के का दिल ही नहीं है। ये मेरे कहने से ही बस इसकी तैयारी कर रहा है, वरना अच्छा खासा हट्टा कट्टा लड़का है, पर ऐसा क्या है कि ये एक 1600 मीटर की रेस नहीं मार पा रहा।
ऐसा बोलकर अपने आप को और राहुल को निराश मत करो। क्या तुम्हें दिख नहीं रहा वो लड़का कितनी मेहनत कर रहा है?
साल भर होने को आया है, मेहनत कर रहा है तो फिर उसका परिणाम अच्छा क्यों नहीं आ रहा?
राहुल अपने माता पिता की बातें सुन रहा था। उसके मन में भी बहुत सारी उथल पुथल हो रही थी। ये हमारे समाज की एक बहुत बड़ी दुविधा भी है। लड़का अगर कमाने लायक हो जाए तो माता पिता बहुत सारी उम्मीदें बाँध लेते हैं, क्योंकि हमारे समाज में भी लड़के को हमेशा यही बताया और सिखाया जाता है कि उसने बड़े होकर कमाना है और घर चलाना है। राहुल और दिलजान से अपनी प्रैक्टिस पर ध्यान देता है। जहां जहां उसे अपने काम में कमियाँ नजर आ रही थी वो उनके ऊपर काम करता है और तीसरी बार वो इंडियन आर्मी की भर्ती के लिए होने वाली रेस में शामिल होने के लिए दूसरे शहर जाता है। जाने से पहले, बेटा घबराने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। दिल से काम करना और अपने पिताजी की किसी भी बात का बुरा मत मानना।
नहीं माँ, मुझे पिताजी की कोई बात बुरी नहीं लगती, सिवाय इस बात के कि पिताजी को ये लगता है कि ये उनका सपना है। अब मैं उन्हें कैसे बताऊँ कि मैं एक साल से अपने सपने के लिए काम कर रहा हूँ और लड़कों की भर्ती होते हुए देखकर मुझे भी लगता है कि मेरा सिलेक्शन हो जाना चाहिए। मैं अपनी जी जान लगा दूँगा पर पिताजी को दिखा दूँगा कि मैं एक काबिल लड़का हूँ।
पर किस्मत को तो कुछ और ही मंजूर था। राहुल ने बहुत दिल से रेस लगाई, लेकिन वो एक सेकंड से चूक गया। सिर्फ़ एक सेकंड, लेकिन एक सेकंड ने उसके सारे सपने चकनाचूर कर दिए। घर पर भी थोड़ा मायूसी का माहौल हो गया। हरिओम को अपना सपना डूबता हुआ दिखाई देने लगा। इस बार तो राहुल का मन भी बहुत उदास हो गया था।
दोस्त, कामयाबी इतनी आसानी से नहीं मिलती। तू ये क्यों देख रहा है कि तेरा सिलेक्शन नहीं हुआ? सिलेक्शन तो मेरा और रोहित का भी नहीं हुआ। लेकिन हम प्रॉमिस करते हैं, हम हार नहीं मानेंगे और आने वाले मौके पर छक्का मार कर ही रहेंगे। हाँ राहुल, आकाश सही कह रहा है। अगर हम लोग मायूस हो गए तो हम अगली रेस में भी हार जाएँगे। मेरे दोस्त, अभी तक जो कुछ हुआ उसे भूल जाओ। कल सुबह हम एक नए सिरे से शुरुआत करेंगे।
दोस्तों की बातें सुनने के बाद में राहुल के दिल को थोड़ी तसल्ली होती है और इस बार वो दृढ़ निश्चय कर लेता है कि कुछ भी हो जाए, एक सेकंड की चूक भी वो अपनी रेस में नहीं होने देगा। अब ये केवल मेरे माता पिता का नहीं, मेरा भी सपना है। जाना है तो बस इंडियन आर्मी में ही जाना है। वर्दी पहनूँगा तो बस आर्मी की ही पहनूँगा। घर पर उसकी माँ उर्मिला भी उसको अच्छी अच्छी बातें बताकर उसकी हौसला अफजाई करती और एक बार फिर राहुल के सामने एक चैलेंज आकर खड़ा हो गया था कि उसे अब की बार अपनी ये रेस पूरी करनी है। राहुल लड़कों की भीड़ में खड़ा हुआ था और रेस किसी भी पल शुरू होने वाली थी। वो अपनी आँखें बंद करता है और भगवान का नाम लेता है। तभी उसे बंद आँखों से एक लड़का दिखाई देता है जो इंडियन आर्मी की ड्रेस में था। बस यही वो लड़का था जिसके लिए राहुल रेस लगाने वाला था। रेस शुरू होती है और सब लड़के भागना शुरू कर देते हैं। राहुल जी जान से भागता हुआ इस बारी तय समय से एक मिनट पहले ही अपनी रेस पूरी कर लेता है। रेस पूरी करने के बाद उसकी आँखों में आँसू थे। आखिर वो अपने सपने को पूरा कर पाया। घर आकर जब वो अपने माता पिता को इस बात की जानकारी देता है तो उनके चेहरे खिल उठते हैं। खुद राहुल को भी ऐसा लगता है जैसे उसके सर से बोझ उतर गया है। कुछ महीने बाद ही वो अपनी ट्रेनिंग के लिए जाने की तैयारी कर रहा था कि तभी वहाँ हरिओम आता है।
बेटा राहुल, मैं जानता हूँ कि शायद तुझे मुझसे काफी सारी शिकायत होंगी, होनी भी चाहिए। लेकिन मैं चाहता हूँ कि तू ट्रेनिंग पर जाने से पहले मेरी उन भावनाओं को भी समझ जाए जो एक पिता अपने बेटे से कभी नहीं कह पाता। हाँ, मुझे गुस्सा आता था जब तुम फेल होते थे, क्योंकि फेल तुम होते थे लेकिन बहुत सारे सपने मेरे भी टूटते थे।
क्योंकि एक पिता हमेशा यही चाहता है कि उसकी औलाद इतनी कामयाब बने कि सब ये कहें कि देखो, वो फलाने का बाप है। मैं एक गरीब किसान हूँ और किस तरीके से मैंने तुझे पाल पोस कर बड़ा किया है, तुझसे तो कुछ नहीं छिपा। मेरे बच्चे, मैं हमेशा तुझे कामयाब होते हुए देखना चाहता हूँ। फक्र से सर उठाकर कहना चाहता हूँ कि देखो, ये मेरा बेटा है। मेरे पिताजी का भी यही सपना था कि मैं इंडियन आर्मी में जाऊँ। मैं तो उनका सपना पूरा नहीं कर पाया, लेकिन आज मैं बड़े गर्व के साथ कह सकता हूँ कि तूने मेरा ही नहीं बल्कि अपने दादा का भी सपना पूरा कर दिया।
अपने पिताजी की बात को राहुल सुन रहा था और अपनी ट्रेनिंग पर जाने से पहले उसके मन में अब कोई भी मलाल नहीं था। वो समझ चुका था कि ये एक पिता के जीतने की जंग थी, ताकि लोग ये जान सके कि ये राहुल के पिता है। उसके बाद राहुल अपनी ट्रेनिंग पर चला जाता है और ट्रेनिंग पूरी करने के बाद जब वो घर आता है तो सारे दोस्त, रिश्तेदार और पड़ोसी उसे बधाइयाँ दे रहे थे। तभी एक पड़ोसी हरिओम से कहता है,
अरे मुबारक हो भाई साहब, आपके बेटे ने तो आपका सर फक्र से ऊँचा कर दिया। हाँ, ये बात तो तुम बिल्कुल सही कह रहे हो भाई। मेरे होनहार बेटे ने आखिर फौज की वर्दी पहनकर मेरा सर फक्र से ऊँचा कर दिया है। अब देखो, हम दोनों बाप बेटा देश की सेवा में समर्पित हैं, एक किसान, एक जवान।
तभी वहाँ पर खड़ा हुआ एक बच्चा बोलता है हाँ हाँ बिल्कुल चाचा जी, जय जवान, जय किसान।